StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
इंडिया के third biggest neighbouring country Bangladesh में नेक्स्ट ईयर यानी जनवरी 2024 में जनरल इलेक्शन होने जा रहे हैं, यानी केवल फाइव मंथ्स ही बचे हैं। बट उससे पहले बांग्लादेश में मचा हुआ है बवाल। पूरी कंट्री में जगह-जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं, कई जगह ये प्रोटेस्ट वॉयलेंट भी हो रहे हैं। Opposition prime minister Sheikh Hasina का रेजिग्नेशन मांग रहा है। आज इस वीडियो में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि why Bangladesh is boiling before the general elections. Welcome to StudyIQ, आप देख रहे हैं GeoPulse, आपके साथ मैं हूं शिवानी। बांग्लादेश में इलेक्शंस भले ही पांच महीने बाद हैं, बट इंडिया की ये ईस्टर्न नेबरिंग कंट्री करीब एक साल पहले से ही पूरी तरह इलेक्शन मोड में दिखाई दे रही है। 2022 से ही पूरे देश में शेख हसीना गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट हो रहे हैं। इकोनॉमिक क्राइसिस के बीच बढ़ते फ्यूल प्राइसेस ने अपोजिशन को हसीना गवर्नमेंट के अगेंस्ट नया वेपन दे दिया। बट अब जबकि इलेक्शन बेहद करीब आ चुके हैं, बांग्लादेश की मेन अपोजिशन पार्टी बीएनपी यानी bangladesh nationalist party ने अपने प्रोटेस्ट को और ज्यादा बढ़ा दिया है। बीएनपी इस मांग पर अड़ी हुई है कि इलेक्शन से पहले शेख हसीना गवर्नमेंट अपना रेजिग्नेशन दे और elections neutral caretaker government के अंडर ही हो। क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जब अगले फाइव मंथ्स में जनरल इलेक्शन होने ही जा रहे हैं तो फिर बीएनपी शेख हसीना गवर्नमेंट के रेजिग्नेशन की डिमांड क्यों कर रही है? क्यों वो न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट के अंडर ही इलेक्शन की मांग पर अड़ी हुई है? इनके आंसर्स ढूंढने के लिए हमें बांग्लादेश की पॉलिटिकल हिस्ट्री के कुछ पेजेस पलटने होंगे। ये टाइम था 1990 का। हुसैन मोहम्मद इरशाद के 1983 से 1990 तक चले डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट कंट्री में रिवोल्यूशन हुआ और 4 दिसंबर 1990 को इरशाद को रिजाइन करना पड़ा। ड्यूरिंग दिस शेख हसीना की आवामी लीग के साथ कुछ और पार्टीज ने कॉन्स्टिट्यूशनल और डेमोक्रेटिक वे में पावर ट्रांसफर और फेयर इलेक्शंस के लिए एक नए सिस्टम की डिमांड की। इसमें एक ऐसी न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट का फॉर्मेशन होना था जिसकी अंडरटेकिंग में देश में इलेक्शन किए जाएं। तब Awami League, Bangladesh nationalist party और जमाते इस्लामी ने एक ज्वाइंट डिक्लेरेशन इशू किया। इस डिक्लेरेशन में क्लियर किया गया कि न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट का हेड, जिसे चीफ एडवाइजर कहा जाएगा, किसी भी पार्टी से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्टेड नहीं होगा। वो प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए चुनाव नहीं लड़ेगा। More than that, caretaker government का कोई भी मिनिस्टर भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ये भी डिसाइड हुआ कि केयर टेकर गवर्नमेंट को 90 डेज में इलेक्शन कराने ही होंगे। चीफ जस्टिस शहाबुद्दीन अहमद को फर्स्ट केयर टेकर गवर्नमेंट का चीफ एडवाइजर बनाया गया।
फर्स्ट केयर टेकर गवर्नमेंट ने फरवरी में इलेक्शंस करवाया। bangladesh nationalist party इस इलेक्शन को जीत गई और खालिदा जिया प्राइम मिनिस्टर बनी। खालिदा जिया की गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट को आगे के लिए भी लागू कर दिया। इसके बाद 1996, 2001 और 2008 में केयर टेकर गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट्री इलेक्शंस करवाए। इसमें दो बार शेख हसीना की अवामी लीग और एक बार खालिदा जिया की बीएनपी ने चुनाव जीता। बट चेंज तब आया जब जून 2011 में शेख हसीना गवर्नमेंट में अपनी ही पार्टी के न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट से बैक स्टेप लेते हुए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर इस प्रोविजन को हटा दिया। Bangladesh की सुप्रीम कोर्ट में न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट को लेकर किए गए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पर हियरिंग चल रही थी। मई 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने इस अमेंडमेंट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। With in a month Sheikh Hasina ने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर एनसीजी को संविधान से भी हटा दिया। तब शेख हसीना ने कहा था, this is a historic moment for democracy, we can't allow unelected people to oversee national elections. But Sheikh Hasina के इस डिसीजन ने Bangladesh में एक नए पॉलिटिकल क्राइसिस को स्टार्ट कर दिया, including BNP and Jamaat Islami. Most of the opposition party इसके अगेंस्ट मैदान में उतर आए। बीएनपी का एलिगेशन था कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में एनसीजी को तुरंत हटाने जैसी कोई बात नहीं थी, बट अवामी लीग ने अपने पॉलिटिकल प्रॉफिट के लिए तुरंत संविधान में संशोधन कर दिया। Neutral care taker government system की डिमांड को लेकर खालिदा जिया की बीएनपी ने 2014 के इलेक्शन का बायकॉट कर दिया और अवामी लीग अलायंस को इलेक्शन में एक तरह से वॉकओवर मिल गया। Bangladesh की पॉलिटिकल हिस्ट्री में ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ कि किसी गवर्नमेंट को कंटिन्यूअसली दूसरा टर्म मिला हो, बट ये तब हुआ जब बीएनपी ने इलेक्शन फेस ही नहीं किया। 2014 के बाद दिसंबर 2018 में Bangladesh में फिर से इलेक्शन हुए। इस बार बीएनपी ने चुनाव लड़ा। अगर वो चुनाव नहीं लड़ती तो उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता था, बट उसके चुनाव लड़ने का इस बार कोई इम्पैक्ट नजर नहीं आया। इस इलेक्शन में भी शेख हसीना की अवामी लीग ने क्लीन स्वीप कर दिया। अवामी लीग और उसके अलायंस को 96% वोट मिले। अवामी लीग 288 सीट्स पर जीत गई। बीएनपी केवल 7 सीट पर ही जीत हासिल कर पाई। इसके बाद बीएनपी और जमात इस्लामी का प्रोटेस्ट और बढ़ने लगा। बीएनपी ने एलिगेशन लगाया कि अवामी लीग ने इलेक्शन में फॉर्जरी की है। 2018 के बाद से continuously BNP country wise protest कर न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट के अंडर इलेक्शन कंडक्ट कराने की डिमांड कर रही है।
इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि अवामी लीग ने जिस एनजीसी के सिस्टम को खत्म कर दिया था, उसी एनजीसी पर ईयर 2008 के इलेक्शन में आवामी लीग को सपोर्ट करने का एलिगेशन भी लगा था। Bangladesh में एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट का सबसे बड़ा रीजन न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट की डिमांड ही है, बट इसके साथ साथ और भी कई इशू हैं जिन्हें लेकर कंट्री में अनरेस्ट है। इसका दूसरा बड़ा रीजन है शेख हसीना गवर्नमेंट पर अपोजिशन के लीडर्स को टारगेट करने का एलिगेशन। इन फेब 2018 ढाका की लोअर कोर्ट ने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर खालिदा जिया को जिया चैरिटेबल ट्रस्ट के ऑर्फनेज के लिए आए फॉरेन फंड के 2.1 करोड़ टका के एम्बेजल यानी घोटाले का गिल्टी अनाउंस करते हुए पांच साल जेल की पनिशमेंट सुनाई, जिसे हाई कोर्ट ने बढ़ाकर टेन इयर्स कर दिया। अक्टूबर 2018 में खालिदा जिया को जिया चैरिटेबल ट्रस्ट के 31.54 मिलियन टका के गबन के मामले में सेवन इयर्स जेल की पनिशमेंट दी गई। इसी तरह खालिदा जिया पर फॉर्जरी और करप्शन के कई केसेस चल रहे हैं। बीएनपी और खालिदा जिया इन केसेस को पॉलिटिकली मोटिवेटेड बताते हैं, बट पोजीशन ये है कि सीवियर डिजीज की victim Khaleda Zia main political stream से बाहर हो चुकी हैं। इसी तरह खालिदा जिया के बेटे और बीएनपी लीडर तारिक रहमान को कोर्ट ने 2004 में शेख हसीना की रैली में हुए ग्रेनेड ब्लास्ट केस का कल्प्रिट अनाउंस किया और उसे लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा सुनाई। ऑल्दो रहमान Bangladesh से भागकर लंदन में रह रहा है। बीएनपी इन सारे एलिगेशंस को फॉल्स और आवामी लीग की कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा बता रही है। बट दूसरी ओर कई पॉलिटिकल एनालिस्ट ये भी बता रहे हैं कि वायलेंट प्रोटेस्ट कर बीएनपी एक तरफ शेख हसीना गवर्नमेंट को अनरेस्ट करना चाहती है, तो दूसरी तरफ जुडिशरी पर खालिदा जिया और तारिक रहमान के अगेंस्ट दिए जजमेंट को वापस लेने का प्रेशर बना रही है। Bangladesh में बिफोर इलेक्शन हो रहे बवाल का थर्ड रीजन है कंट्री में इकोनॉमिक अनरेस्ट की situation. Bangladesh external debt crisis, high inflation rate, foreign exchange reserve की शॉर्टेज और हाई करप्शन रेट जैसे सीवियर इकोनॉमिक प्रॉब्लम फेस कर रहा है और इसे लेकर कंट्री में घमासान मचा हुआ है। जून 2022 में Bangladesh में इन्फ्लेशन रेट 7.56% पर था। एक साल बाद यानी करंट ईयर मई में ये रेट 9.94% तक पहुंच गया। कंट्री में महंगाई की पोजीशन इस बात से समझिए कि लास्ट ईयर फ्यूल प्राइसेस में 52% का हाइक किया गया, पेट्रोल प्राइस 51.7 और डीजल प्राइस 42% इंक्रीज किए गए। Bangladesh को 2023 की स्टार्टिंग में ही आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने 4.7 बिलियन यूएस डॉलर का डेट दिया है। Bangladesh चीन के बीआरआई का हिस्सा है और चीन उसे 4 बिलियन यूएस डॉलर का कर्ज दिया हुआ है। Bangladesh पर चीन का ये कर्ज भारी पड़ रहा है। आईएमएफ ने भी उसे लोन इकोनॉमी के स्टेबल करने के लिए दिया, बट अब तक उसमें कोई इंप्रूवमेंट होता दिखाई नहीं दिया। बट इसे लेकर अपोजिशन गवर्नमेंट के अगेंस्ट कॉन्टिन्यूअसली प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज कर रही है। ऐसे में एक प्रोटेस्ट में बीएनपी के सातों मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने हाउस से रिजाइन कर दिया था।
ओवरऑल ये कि Bangladesh का अपकमिंग इलेक्शन बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। प्राइस हाइक और बैड इकोनॉमिक कंडीशंस को लेकर शेख हसीना की अवामी लीग को एंटी इनकम्बेंसी का सामना भी करना पड़ रहा है। But main opposition party BNP अपने दोनों मेन लीडर्स की एब्सेंस में पब्लिक को कितना मोबिलाइज कर पाएगी, ये देखना बेहद इंटरेस्टिंग होगा। बट इस इलेक्शन को इंडिया के पर्सपेक्टिव में भी देखना चाहिए। इंडिया ने कभी डायरेक्टली या ओपनली Bangladesh की इंटरनल पॉलिटिक्स और इलेक्शन में इंटरफेयर नहीं किया। यहाँ तक कि इंडिया इस बारे में कोई स्टेटमेंट भी बहुत सोच समझ कर देता है। बट ये भी फैक्ट है कि आवामी लीग इंडिया के सपोर्टिव है और प्रीवियस एक्सपीरियंसेस में भी ये कहते हैं कि अगर Bangladesh में बीएनपी की गवर्नमेंट आती है तो दोनों कंट्रीज के बीच रिलेशनशिप पर इम्पैक्ट जरूर पड़ेगा। इसे Bangladesh के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हसन महमूद ने अपने उस स्टेटमेंट से और क्लेरिफाई कर दिया था जिसमें उन्होंने बीएनपी को पाकिस्तान से सपोर्ट मिलने का क्लेम किया था। तो Bangladesh में चीन और पाकिस्तान दोनों की इंटरफेरेंस से इंडिया को टैकल करना मुश्किल भरा हो सकता है। Although government is saying that it will not affect India and Bangladesh friendship, but you never know, well it will get change. आज GeoPulse में इतना ही। आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा हमें जरूर बताइए। नेक्स्ट एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Good bye.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।